नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद खुशियां मना रही कांग्रेस पर तंज कसते हुए BJP ने पूछा था कि लगातार तीसरी बार सत्ता से दूर रही कांग्रेस आखिर किस बात का उत्सव मना रही है। देखा जाए तो BJP का सवाल वाजिब था, क्योंकि तीन चुनावों से कांग्रेस तीन अंकों में सीटें हासिल नहीं कर पा रही है, फिर भी उत्सव ऐसे मना रही है जैसे उसका कोई बड़ा मिशन पूरा हो गया हो। आप 2014 से 2024 तक के तीन लोकसभा चुनाव परिणामों का विश्लेषण करेंगे तो पाएंगे कि इस बार कांग्रेस को वाकई जश्न मनाना ही चाहिए, क्योंकि सत्ता से दूर रह जाने के बावजूद यह भी सही है कि कांग्रेस को इस बार बड़ी जीत मिली है। दरअसल कांग्रेस ने लगातार हार से उपजी निराशा पर जीत हासिल कर ली है। पिछले 10 सालों से कांग्रेस मुक्त भारत अभियान जिस तेजी से चला था, उससे ऐसा लग रहा था कि देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी शायद जल्द ही लुप्त प्राय हो जाए, लेकिन कांग्रेस की शानदार वापसी ने उसके समर्थकों और कार्यकर्ताओं को जोश से भर दिया है। इसके अलावा BJP ने राहुल गांधी को पप्पू करार देकर उन्हें पूरी तरह से विफल घोषित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन राहुल गांधी ने पूरे प्रचार अभियान के दौरान पार्टी का नेतृत्व करते हुए अपनी रणनीति से BJP को कई जगह उसके गढ़ों में ऐसी मात दी है जो कि भगवा खेमे को हमेशा सालती रहेगी। भारतीय राजनीतिक इतिहास को देखेंगे तो पाएंगे कि विपक्षी नेता के रूप में राहुल गांधी ने बहुत कुछ सहा है। उनकी छवि पप्पू यानी कम बुद्धि वाले नेता की बना दी गई थी। यही नहीं, उनकी राष्ट्रभक्ति पर भी सवाल उठाए गए। लोकसभा चुनाव से पहले उनके विदेशी दौरों को सवालों के घेरे में लाते हुए उन पर आरोप लगाए गए कि वह विदेशों में अपने संबोधनों के जरिए देश की छवि खराब कर रहे हैं। चुनाव के दौरान राहुल गांधी के तमाम पुराने वीडियो के अंश निकालकर उनकी समझ पर सवाल उठाए जा रहे थे। राहुल गांधी बाइक मैकेनिक से मिले तो सवाल, राहुल गांधी बढ़ई से मिले तो सवाल, राहुल गांधी ट्रक ड्राइवरों से मिले तो सवाल, राहुल गांधी छात्रों से मिले तो सवाल। ऐसा माहौल बना दिया गया था कि राहुल गांधी हर धंधे में हाथ आजमाना चाहते हैं क्योंकि वह राजनीति में सफल नहीं हो पाए। लेकिन लोकसभा चुनाव परिणामों ने साबित कर दिया कि राहुल गांधी राजनीति में सफल और स्थापित दोनों हो गए हैं। राहुल गांधी की सफलता को सोशल मीडिया पर पप्पू पास हो गया की संज्ञा दी जा रही है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि पप्पू पास कैसे हो गया। यदि आप राहुल गांधी की पिछले एक डेढ़ साल की राजनीतिक गतिविधियों का विश्लेषण करेंगे तो पाएंगे कि उन्होंने परीक्षा करीब आने पर ही पढ़ने जैसी आदत छोड़कर साल के शुरू से ही परीक्षा की तैयारी में जुटने वाले छात्र का आचरण अपना लिया है। कांग्रेस ने अगर अपनी लोकसभा सीटों की संख्या में लगभग 50 का इजाफा किया है तो इसमें राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा का भी अहम योगदान है। इन दोनों यात्राओं के जरिए राहुल गांधी ने जब देश के विभिन्न कोनों की समस्याओं को करीब से समझा और जनता से सीधी मुलाकात कर उनके मन की बात जानी, तो इससे उनमें खुद भी बड़ा परिवर्तन आया और जनता के बीच उनकी छवि में भी सुधार हुआ। राहुल गांधी जब अपनी यात्राओं के दौरान पैदल चलते हुए आम लोगों से बात करते थे, तब लोगों को समझ आया कि राहुल गांधी कम बुद्धि वाले नेता नहीं हैं, जैसा कि आमतौर पर उन्हें दर्शाया जाता है।
इसके अलावा राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से अब तक की उनकी तमाम तस्वीरों को देख लीजिए, उनमें सिर्फ उनकी विदेश यात्रा को छोड़ दें तो बाकी तस्वीरों में आपको यही लगेगा कि वह अपनी लुक पर ध्यान देने की बजाय साधारण तरीके से रहने में विश्वास करने लगे हैं और आम जन के बीच उन्हीं की तरह रहना और दिखना चाहते हैं। आप अगर राजनीतिक इतिहास उठाकर देखेंगे तो पाएंगे कि जनता के बीच साधारण तरीके से रहने वाले नेता बहुत लोकप्रिय होते हैं। राहुल गांधी जिस तरह टी शर्ट और पैंट में ही रहते हैं और चाहे सर्दी हो या गर्मी, उनका लुक एक जैसा ही रहता है, उसका बड़ा असर मतदाताओं पर पड़ा है। आपने चुनाव के दौरान अक्सर देखा होगा कि प्रधानमंत्री narendra modi राहुल गांधी को शहजादा बताते हुए उन पर हमले करते हैं, लेकिन राहुल गांधी पिछले लगभग एक डेढ़ साल से जिस साधारण तरीके से रह रहे हैं, उसके चलते इस बार के चुनाव में शहजादा शब्द ने उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाया। 2014 से पहले narendra modi की छवि साधारण नेता की और राहुल गांधी की छवि युवराज की थी, लेकिन अब मोदी के सूट बूट पर सवाल उठाते हुए कांग्रेस ने उनकी छवि अमीर और उद्योगपतियों के समर्थक की और राहुल गांधी की छवि जननायक की बना दी है। लेकिन यह सब इतना आसान नहीं रहा। राहुल गांधी को पप्पू वाली छवि से बाहर निकालने के लिए विशेषज्ञों की एक टीम ने दिन रात काम किया और आखिरकार उन्हें सफलता मिल गई। बताया जाता है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा के प्रचार का काम कांग्रेस ने मार्केटिंग और कम्युनिकेशन फर्म तीन बंदर को दिया था। राहुल गांधी की यह दोनों यात्राएं प्रचार की दृष्टि से तो काफी सफल रही ही, साथ ही उनकी छवि भी एक गंभीर राजनेता की बनाने में मददगार साबित हुई। इसी मार्केटिंग फर्म ने कांग्रेस के प्रचार अभियान को धार देते हुए चुनाव के दौरान ऐसे ऐसे स्लोगन बनाए जो कि लोगों की जुबान पर चढ़ गए। साथ ही कांग्रेस ने सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री narendra modi और कुछ उद्योगपतियों के करीब होने की बात कहते हुए ऐसा प्रचार अभियान चलाया कि लोगों को लगने लगा कि एक दो उद्योगपतियों को ही देश के सारे संसाधन सौंपे जा रहे हैं। प्रधानमंत्री की उद्योगपतियों के साथ पुरानी तस्वीरों को ऐसे वायरल कराया गया कि छोटे शहरों और गांवों के लोगों को लगने लगा कि मोदी सरकार सिर्फ उद्योगपतियों के लिए काम कर रही है। जिस समय पूरा देश अयोध्या में राम मंदिर बनने की खुशी में उत्सव मना रहा था और ऐसा लग रहा था कि राम लहर में बीजेपी वाकई में इस बार चुनाव में 400 सीटों के पार चली जाएगी, तभी राहुल गांधी की टीम ने बीजेपी पर संविधान को बदलने और लोकतंत्र को खत्म करने की चाल चलने जैसे आरोप लगाने शुरू कर दिए। इन आरोपों को जन-जन तक पहुंचाने के लिए कुछ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसरों की भी मदद ली गई, उनसे भी वीडियो बनवाए गए और आखिरकार यह टीम जनता के मन में यह बात बिठाने में सफल रही कि अगर मोदी 400 सीटों के साथ सत्ता में वापस आए तो संविधान बदल देंगे। प्रधानमंत्री चुनाव में बार-बार कह रहे थे कि उनका अगला कार्यकाल और भी बड़े फैसलों वाला होगा। इसे इस रूप में दर्शाया गया कि अगला बड़ा फैसला आरक्षण खत्म करने का होगा। यह बात लोगों के मन में बिठाने के लिए डीप फेक वीडियो बनवाए गए, जिसे congress party के वरिष्ठ नेताओं ने भी शेयर कर भ्रम फैलाने का काम किया। जब कांग्रेस ने यह देखा कि प्रधानमंत्री उनकी चाल समझ गए हैं और इस ओर से लोगों का ध्यान हटाने के लिए मंगलसूत्र और मुजरा जैसे शब्दों का उपयोग कर रहे हैं, तब कांग्रेस ने दूसरी चाल चलते हुए कुछ ऐसे चुनावी जुमले पेश किए जिसमें कही जा रही बातों पर बड़ी संख्या में मतदाताओं ने यकीन कर लिया।
दरअसल कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में महालक्ष्मी योजना के तहत महिलाओं को एक लाख रुपए सालाना देने का वादा किया था। इसके अलावा युवाओं से पहली नौकरी पक्की जैसा महत्वपूर्ण वादा किया गया था। साथ ही कांग्रेस ने देश में जाति जनगणना करवाने और अग्निवीर योजना को रद्द करने का वादा भी किया था। कांग्रेस ने जब यह देखा कि उसके घोषणा पत्र में किए गए वादे जनता तक ठीक से नहीं पहुंच पा रहे हैं तो खटाखट, फटाफट जैसे शब्दों का उपयोग कर मतदाताओं का ध्यान आकर्षित किया गया। यह शब्द लोगों के कानों में गूंजते रहे और राहत पाने के उद्देश्य से लोगों ने कांग्रेस की झोली वोटों से भर दी। इसके अलावा कांग्रेस ने चुनाव के दौरान मेरे विकास का हिसाब दो और सब कुछ ठीक नहीं है जैसे प्रचार अभियानों के जरिए भी बीजेपी को घेरने में सफलता हासिल की। कांग्रेस के पूरे प्रचार अभियान पर नजर डालेंगे तो लगेगा कि सिर्फ कंटेंट के मामले में ही नहीं बल्कि टाइमिंग के हिसाब से भी पार्टी की प्रतिक्रिया जोरदार रही। हम आपको बता दें कि इस साल की शुरुआत में कांग्रेस ने प्रचार अभियान को नई धार देने के लिए भाषा और क्षेत्र के हिसाब से चार टीमें गठित की थी। हर टीम में 900 से लेकर 1000 तक इंटर्न थे, जो कि उस क्षेत्र में स्थानीय सोशल मीडिया टीमों के साथ संपर्क में रहते थे। हर क्षेत्र की टीम में काम कर रहे लोगों को विभिन्न इलाकों के व्हाट्सएप ग्रुपों में भी शामिल किया गया था ताकि आपसी समन्वय बेहतर तरीके से हो सके। चुनाव प्रचार के दो महीनों के दौरान के बीजेपी और कांग्रेस के सोशल मीडिया अकाउंटों पर लाइक, रिपोस्ट या कमेंटों का विश्लेषण करेंगे तो पाएंगे कि कांग्रेस की डिजिटल टीम का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा, क्योंकि सोशल मीडिया पर उसकी पोस्टों को लोगों ने काफी पसंद किया। सोशल मीडिया पर कांग्रेस के प्रचार अभियान का जवाब देने में बीजेपी का IT cell एक तो पीछे रहा, साथ ही भगवा दल के पास ध्रुव राठी जैसे यूट्यूबरों की ओर से फैलाई जा रही बातों की प्रभावी काट नहीं मौजूद थी। इसके अलावा चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री narendra modi ने तमाम मीडिया संस्थानों को साक्षात्कार दिए, जिसे बीजेपी के सभी नेताओं ने साझा किया, लेकिन इन साक्षात्कारों में नया कुछ भी नहीं था, जबकि कांग्रेस और उसके नेताओं की सोशल मीडिया पोस्टें अपने बेहतर कंटेंट की वजह से सबका ध्यान आकर्षित कर रही थी। इसके अलावा बीजेपी पर निशाना साधने वाले यूट्यूबरों के तमाम वीडियो कांग्रेस के लोग साझा कर रहे थे, जबकि मोदी सरकार या बीजेपी का गुणगान करने वाले यूट्यूबरों के वीडियो बीजेपी के लोग साझा नहीं कर रहे थे। और सिर्फ मोदी के आभा मंडल से इतना प्रभावित थे कि उन्हें लग रहा था कि 400 पार का नारा हकीकत होने ही वाला है, तो मेहनत क्यों करनी। इसके अलावा राहुल गांधी के YouTube channel, Facebook page, X या इंस्टाग्राम अकाउंट पर ही उनके सब्सक्राइबर या फॉलोअर बढ़ने और चुनाव में कांग्रेस को वोट नहीं मिलने जैसे कटाक्ष करने वालों को यह भी देखना चाहिए कि कांग्रेस के नेता दो लोकसभा सीटों से बड़े अंतर से विजयी होने में सफल रहे हैं। पिछली लोकसभा के दौरान ऐसा भी समय आया था जब राहुल गांधी को संसद की सदस्यता और सरकारी आवास से हाथ धोना पड़ा था, लेकिन जनता ने इस बार उन्हें दो सीटों से चुनाव जिताकर भेज दिया है। यही नहीं, राहुल गांधी की जीत का अंतर प्रधानमंत्री मोदी की जीत के अंतर से बहुत ज्यादा है। यदि राहुल गांधी ने पार्टी नेताओं का आग्रह स्वीकार कर विपक्ष का नेता बनने का प्रस्ताव मान लिया तो मोदी से उनकी सीधी राजनीतिक भिड़ंत होगी, जो कि राष्ट्रीय राजनीतिक परिदृश्य पर बड़ा असर डाल सकती है।
गौरतलब है कि राहुल गांधी का आरोप रहता है कि प्रधानमंत्री उनकी बात का जवाब नहीं देते, लेकिन यदि राहुल विपक्ष के नेता बन गए तो प्रधानमंत्री को उनके सवालों का जवाब देना ही होगा। इसके अलावा चुनाव में राहुल गांधी को जिस तरह जनता का आशीर्वाद मिला है, उससे उन्होंने इस धारणा को भी तोड़ दिया है कि narendra modi के विराट राजनीतिक व्यक्तित्व तक कोई नेता नहीं पहुंच सकता है। बहरहाल इस तरह आप कुल मिलाकर देखेंगे तो पाएंगे कि पास होने के लिए पप्पू ने खुद भी मेहनत की है और उनकी टीम ने भी उन्हें पूरा सहयोग दिया है। भले पप्पू इस बार भी टॉप नहीं कर पाया हो, लेकिन पास होकर उसने विफलता का तमगा अपने ऊपर से उतार फेंका है। देखा जाए तो यह कांग्रेस के लिए कम खुशी की बात नहीं है, इसलिए उनका उत्सव मनाना स्वाभाविक ही है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।